दोस्तो बहुत सारी बार हम डिजिटल केमेरे से जब शूट करते है तो वह लोगे बढ़े बदे आते है तो एस अगर हमें वीडियो की साइज्ट करते हैं चाहते हैं इस वीडियो के अंदर वीडियो को मर्च करना स्प्लीट करना या वीडियो के अंदर सब्टाइटल एड करने का भी ऑप्षिन मिलता है और स्क्रीन रेकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं इतने सारे फीचर से बनावा यह सौफ़वेर इसका नाम है वंडर्शर यू तो दोस्तों इंट्रो पार्ट में मैंने इस सॉफ्टियर के बारे में का वंडर्शर यूनी कन्वर्टर उसको डाउनलोड इंस्ट्रॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी उस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा जिस करने है यही वीडियो को एडिट करना है स्क्रीन रेकाउड करना है मर्च करना है डिवीडी वड्र करना है जो भी है ambitious मने विदिये कोर्ण देखिए मैं इन सभी इन शहां पर आपके सामने कुछ तरह से इंठ्रफेस आता है यहां पे सबसे पहले द्रक्राइक अर्ड़ाल G तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर देखिए, आपके पास जहां पर भी वीडियो है, वो आप अड़ कीजिए, जैसे मैं इन सभी MP4 वीडियो को AVI में convert करना चाता हूँ, तो सभी वीडियो एक साथ आप यहाँ पर convert कर सकते हैं, batch process यहाँ पर होता है, सभी वीडियो एक साथ convert होंगे MP4 to AVI, तो यह MP4 मैंने select किया है, मैं इसे open कर रहा हूँ, जितने भी वीडियो हैं, जैसे मैंने यह memory card location से मेरे वीडियो पूरे की पूरे select कर ले, यह सारे वीडियो MP4 है अबी, और इन सभी को मैं convert करना चाता हूँ, AVI में तो यहाँ पर देखेंगे, output format में AVI already selected है, मैं यहाँ पर जाकर दूसरा कोई format लेना चाता हूँ, तो ले सकता हूँ, AVI में भी कौन सा resolution, बतलब कौन सा quality चाहिए, basically HD 1080 वाला चाहिए, या फिर आपको यह वाला चाहिए, या उसके उपर का quality चाहिए, जो भी आप यहाँ पर quality चाहिए, वो select कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर select करोगे, उसके बाद start all button पे click करोगे, तो यह सारे वीडियो एक साथ कनोट होगे, अगर मुझे कोई एक ही वीडियो convert करना है, तो मैं पे click करूँगा, लेकिन मैं सारे एक साथ convert करना चाहिए, तो start all button पे click करूँगा, यहाँ पे process हो रहा है, तो इससे मैंने थोड़ा सा fast forward किया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह सारे के सारे convert हो चुके, डिपेंड आपकी कितने वीडियो उसके साबसे आप यह वो time ले basically, यहाँ पे आप click कीजिए, finish पे आप देखेंगे सारे के सारे वीडियो यहाँ पे AVI format में convert हो चुके, आप इसे folder में देखना चाहते हो, तो यहाँ पे open folder location पे click कीजिए, यहाँ पे एक folder मिलेगा, जिसमें यह सारे के सारे वीडियो आपको AVI format में एक साथ convert मिलेंगी, यह यहाँ पे आप उसका extension आभी देख सकते हैं, यह AVI format में convert हो चुका है, तो यह पहला option हमने देखा, अब हम देखते हैं कि किसी भी website से हम वीडियो कैसे download कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे downloader option है, और downloader option में आपको यहाँ पे कोई भी website का link डाल देना है, तो यहाँ पे detect हो जाती है, और वीडियो ढालोड होना भी start हो जाता है, अनेलाइजिंग दिखाए दे रहे, और यह पे कुछ फिस सेकेंग्स के अंधर यह वीडियो यहाँ पे download हो जाता है, यह पे आप देख सकते हैं, और यह पे क्लिक करके, यह यह वीडियो download हो आय कि नहु आए? और जितने भी वीडियो आप डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर URLS फाइल भी एक जनरेट होती है, मतलब आप जिन जिन लिंक से वीडियो डाउनलोड कर लेते हैं, वो सारी की सारी लिंक से यहाँ पर आपको दिखाए देखे थे, मैंने पहले कुछ वीडियो डाउनलोड करके है, तो होज़ यहाँ पर क्लिक करूंगा, दुबारा इन वीडियो इसको मैं सेवेग करूंगा, इसे फिरेखे लिएग PERI करना जाथा हो, लेकिन कितना साइज में कम करना चाथा हो, 70% हैंपको एम पर ऑप्शन दिया है है, कि क्तना प्रसंटेज소리 आप पे चेक रहेगा अगर आप standard quality लेंगे low quality लेंगे तो वीडियो की quality वाप पे decrease होगी लेकिन file size 70% होगी यहाप और high quality इसकी size देखिए पहले कितनी है 42 MB है तो यह original वीडियो की size 42 MB अब हम करते है से compress क्योंकि एक ही वीडियो तो यहाप पर पूरा compress all करने की ज़रूद नहीं compress करेंगे बस अब आप यहाप देखेंगे यह video compress हो चुका है दुबर आप finish पे click करो और यहाप जाकर click करो या फिर यहाप इसकी size देख सकते है 29 MB हो चुकिए और quality अगर आप देखना चाहते है तो यहाप पर जाकर आप quality या resolution उसका चेक कर सकते है यहाप फिर वीडियो को प्ले करके देखिए देखिए इसकी quality as it is है या फिर आप properties में जाकर वीडियो की quality भी चेक कर सकते है यहाप पर जाकर details में देखिए उसका 1080 pixel का resolution जो है वो as it is यहाप आपको दिखाई दे रहा है तो compressor के बाद यहाप एडिटर next option है जहाप वीडियो को trim crop वीडियो में automatic add करना effect subtitle audio यह देर सारी सीज़े यहाप कर सकते है मैं पहले trim दिखा तो आपको मैंने trim पे click किया एक video मैंने select किया open किया अब यह वीडियो यहापे open हो चुका है pop up आ चुका है अब यहापे यह play head यह यहापे लाके रखिएं यहाँ से मुझे cut करना है और यहापे आपको scissor दिखाए दे रहा है यह control k button आप press करेंगे तो यह cut हो जाएगा और यहाँ से यहाँ तक का यह बीच का part हटाना है मुझे तो मैं इसे भी scissor करता हूँ इसे select करकि यह part को यह से delete कर देता हूँ तो trim करने के बाद आप ok करेंगे तो यह trim हो जाएगा यह जो मैंने cut किया वो part यहापे आपको दिखाए दे रहे है अलग-अलग trim में आप एक हमने part उसके बाद यहापे वीडियो को crop भी up कर सकते है यहापे crop को option दिखाए दे रहा है crop पे click किजे आप यह video का actual resolution 16 by 9 आप इसे कै crop करना चाहते 9 by 16 इस तरह से आपको short video बनाना है या फिर आपको square video चाहिए या पर आपको directly default यहापे cropping के options दिए या फिर आप यहापे जो आपको red border दिखाए दे रहा है इससे भी आप crop कर सकते है तो यह तो crop के बारे मैंने आपको बता है साथ में आपको यहापे effect option दिया ह effect में आप जाकर यहापे धेर सारे और भी effect अएड़ कर सकते है brightness, contrast, saturation, white balance सारी चीज़ी यहाँ से चेक कर सकते है या change करना चाहते है तो आप कर सकते है जो भी effect आप दे रहे हो after effect कैसे नज़र आएगा वो आपको यहापे दिखाए दे रहा है अब मैं effect को none करता हूँ और auto mark पर क्लिक करता हो, auto mark भी आप अप अड़ कर सकते है आपको image, auto mark अड़ करना है तो image type पर क्लिक कीजिए यहापर क्लिक करके आप यहाप image select कीजिए तो यहाँ पे कोई भी एक logo select कीजिए, मैंने एक logo select किया है, एक icon select किया basically, अब यह auto mark आपको रखना का आपके basically वो आप decide कर सकते कि वही इसको आपको रखना का आप इसकी size कितनी रखनी है, कैसे रखनी है, तो यहाँ पे मैं इसको size कम कर देता हूँ और इसे corner में लाके रख द जैसे नज़र आए, तो इसे आप light भी रख सकते हैं, या फिर आप text type auto mark भी add कर सकते हैं, अगर आप text लिख के कोई auto mark add करना चाते हैं, तो भी यहाँ पे कर सकते हैं, उसके बाद ही आप subtitle भी add कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़े यहाँ पे दी गई है, और आप video का speed बढ़ करना चाते हैं, तो वीडियो का speed भी यहाँ बढ़ते हुए आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मैं 3x करूँगा, तो और भी यहाँ पर fast हो जाएगा, तो यह सारी चीज़े यहाँ आप कर सकते हैं, एडिटर के अंदर दोस्तों, एडिटर के बाद यहाँ पे next option है merger, म यहाँ पर finish में क्लिक करूँगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, तीनो का combine करके एक वीडियो बन चुका है, जो अगर मैं आपको प्ले करके दिखाऊ तो यहाँ पर पहला वीडियो है, फिर इसी में यह दूसरा वीडियो दिखाए दे रहा है, यह continue यहाँ पर तीनो व यहाँ पर mic on रखना है, या फिर आपको यहाँ पर speaker on रखना है, मतलब आपको कोई online lecture चल रहा है, उसका भी आवाज record हो, तो आप यह भी लख सकते है, system sound record करने के लिए, और उसके बाद आप यहाँ पर lecture record करते करते, logo भी add कर सकते हैं, आपना कोई logo add करना है, तो यहाँ पर लोगो दोस्तों, तो जहाँ पर भी यह logo रखना चाहते, आप रखिये, और उसके बाद record बटन पर click करते है, recording start हो जाएगा, तो इस तरह से यहाँ पर screen recording भी आप कर सकते है, तो screen recorder में आप screen record तो करी सकते, साथ में यहाँ पर web camera recorder option भी available है, तो आप अपना video भी record करना चाहते तो web camera अगर लगा हुआ है आपके computer में, या फिर laptop में तो inbuilt रहता है, तो आप वो कर सकते, audio record भी आप कर सकते, खली audio record करना है, या फिर specific application का screen record करना है, तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते, जैसे आप यहाँ पर click करोगे, तो यहाँ पर option आएगा, कि select application, कौन सा application आप चाहते उसे आप select कर लो और वो फिर white screen particular record कर लेगा, उसके अलाव यहाँ पर आपको next option मिल रहा है, DVD burner, जो DVD अगर आपके वास है, तो उसे आप burn कर सकते, आजकल DVD बहुत कम use होती, लेकिन यहाँ पर next जो tools है, AI lab, artificial intelligence lab, जी या दोस्तों इसमें, remove automark एक interesting option है, जो कि आप किसी वीडि है, vocal remover है, noise remover है, watermark editor है, background remover है, धेर सारी चीज़े यहाँ पर आपको दिखाए दे रही है, इन सभी tools का आप इस्तमाल कर सकते हैं, तो अगर आपको लगता है कि इन सभी tools के आपको जरूरत है, तो जरूर आप इस software को consider कर सकते है, description में मैंने link दिये, जासे आप इसे download कर सक लगता है, यह paid software है, बट काफी का software है दोस्तों, जरूर चेक आउट कीजिएगा, तो दोस्तों, वन शेर इनी कनवर्टर का यह software का video अच्छा लगा हो, तो like, share और comment कीजिए, description में मैंने मेरी website की link दिये, वो जरूर चेक आउट कीजिए, इस software की भी link है, वहाँ पर आपको म मिल जाएगी, and मैं मिलों को कुछ और इंटरेशनी होगी, तब तक के लिए अपना खायल रखिए, सीखते रही है, लोगों को सीखाते रही है, खुश रही है, बाई बाई